नमस्कार नियूस वर्ल इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल बुलेटिन की शुवात करेंगे बड़ी और एहम खबरों के साथ केंद्रिय मंत्री पशुपती पारस ने रविवार को ही जोड़ दे कर कहा है कि वो अपने बड़े भाई और दिवगत ने तैराम विलास पासवान के राज नितिक उत्रादिकारी जबकि उनके बेटे चुराग पासवान केवल दिवगत भाई की संपत्ती पर दावा कर सकते ह पशुपती पारस ने ये टिपड़ी मीडिया की तरब से उनके और चुराग के बीच रिष्टों के बारे में पूछे गए सवाल पर की है और बताते चले आपको कि दोनों के रिष्टों में दो साल पहले उस समय तलखी आ गई थी जब पारस ने बगावत का ज़ड़ा रहा है कि मैं बता सकता हूं कि कैसे मैं बड़े साहिब का राजनितिक उत्रा अधिकारी हूं उन्होंने ये भी कहा कि चुनावी करियर की शुरुवात 1969 में बिहार की अलोली सीट के विधाया के तौर पर कि थी और वर्ष दो बताया जा रहा है कि 1977 में हाजीपूर से सांसत बनने के लिए आलोली सीट छोड़ दी और उन्होंने मुझे इस विधान सभा सीट से लड़ने को कहा उनके आदेश के बाद मैं उक्त सीट से जीता जबकि तब मैं सरकारी नोकरी पर रहा था और पशुपती कुमार पारस ने 2019 लोग सभा चुनाव में संसद्य पारी तब जब उनके भाई ने राजय सभा का सदस्य बनने का फैसला किया पारस ने दावा किया कि बड़े साहब के कहने पर उन्होंने दिली का रुख किया जबकि वो खुद इसके लिए इच्छुक नहीं थे उन्होंने कहा कि मैं शुरू से शुरू में ही तियार नहीं था और ये तक मैंने बेटे या भावी जी चिराग की मा यानि को हाजीपुर सीट से चुनाव लडाने का पिचार करने का नरोध किया था। जीत को कायम रख सकता हूँ और मैंने चुनाव अभियान के दुरान भी अपनी अनिच्छा छिपाई नहीं। गवागाओ के दबंग प्रधान पुत्र अमर सिंग यादव द्वारा अपने आधा दरजन गुर्गों के साथ मिलकर जानलेवा हमला कर दिया। और लाठी डंडो से मारपीट कर अधमरा छोड़ कर मौके से फरार हो गए और जिसे परिजुनों द्वारा कमभीर हालत में जिला अस्पताल राइबरेली भरती कराना पड़ा। लेकिन उसके बावजुद दबंगों पर कोई कारवाई नहीं हुई। महीपरधान के दबंग पुत्रों ने पीडित के परिजनों को फोन करके जान से मारने की धंकी दी है कि अगर सुला नहीं करोगे तो तुम्हें जान से हाथ धोना पड़ेगा। जिसका ओडियो भी अब शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है और पेडितने पुलिस के अभिक्षकार आले पहुँचकर जान माल की सुरक्षा और म्याई की गुखार भी लगाई। मेरा भाई जो है जीतेयन सिंग ये जानौरों के प्राइवेट डाक्टर हैं जो की इलाज करने के बहाने इनको बुलाया गया है मनी राम पुत्र अमर यादो जो की प्रधान है इस टाइम उन्हीं लोगों बुलाया है और बुलाने के बाद में इनको गसके मारा पीटा है और इसके एक दिन पहले राद में भी आये थे मनी राम और उनके साथी लोग कई लोग आये थे जो की गाउं में गाली वाली दे रहे थे घर गहर रखा था उसके बाद में जब 112 हमने बुलवाया तो एससाब ने उनको माना कर दिया कि चले आओ उन तो नसा कर रखे हैं इस इसका यही नतीजा है कि पुलिस अब सही कारवाई नहीं कर पा रही है इसका अकल राद में फिर फोन करके धंकी दे रहे हैं कि यह अच्छा नहीं कर रहे हो आप लोग अगर कानूनी कारवाई करेंगे तो हम मैं जान से मार दूँगा और इसी ख़बर पर हमारे साथ राइबरेली से हमारे सहयोगी मुहमद आबिध हमारे साथ जुड़ चुके मुहमद गवाई को फोन करके धंकी देने का यह आडियो वाइरल हो रहा है पूरा मामला क्या है विस्तार से बताएए आपको बताना चाहूंगा कि पूरा मामला जो है राइबरेली के शियोगर थाना छेत्र का है जहां के यह जानवरों के डाक्टर है जिनको दबंगों में पीटा था इसको लेकर के थाने में सूचना भी इन लोगों में दी थी लेकिन पुलिस में कुल कारवाई नहीं की थी जिसको लेकर के दबंगों द्वारा जो है इसको फोन पर धंकी भी दी गई है पीडिसो जी धंकी देने का मुहमत अब देखिया और आडियो भी वाइरल हो रहा है तो इसको लेकर पुलिस कुछ कारवाई कर पा रही है पितर पुलिस है जाए गया तो पुलिस करेंगा मामल शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और आहम जानकारी देने के लिए चले रोकर तेखियनी खबर के और डेड़ दसक से बंद चल रहे महोबा महतसव का जिला अधिकारी मनोज कुमार की पहर पर शाददार आगास हुआ है जनपत के स्थापना दिवस पर ही सांसर्द पुषपेंद्र सिंगर चंदेल ने फीता काट कर महोबा महतसव का शुभारम किया है जिसमें सदर विधायक राकेश गोस्वामी और मलसी जीतेंद्र सिंगर सेंगर जी मौचूद रहे और एक सब्ता तक चलने वाले महोबा महतसव में स्थान्य कलाकारों सहित राष्ट्री अस्तर के कलाकार भी अपनी परस्तुति देंगे और डियम की इस पहल से महोबा वासियों में खासा उच्छा है एतिहासिक कीरत सागर तटपर 11 फरवरी से 17 फरवरी तक आयोजित कारे क्रब में रंगारंग कारे क्रब होने हैं और डियम की पहल पर हो रहे महोबा महतसव की सांसद पुषपेंद्र सिंग चंदेल सहित मौजूद जनपरती निधियों ने भी जम कर प्रिशन सकी है और महोबा को प्रेटन के लिहास से उचायो तक पहुचाने के प्रयास को सराहा है दरसल बता दे आपको की 11 फरवरी उने सोब जानवे को हमेरपूर से अलग होकर महोबा को जनपत का दर्जा मिला था और ततकालिन के ही विधायक रहे अर्मिन मरदन सिंग नाना की मांग पर ही ये सोगात महोबा को दी गई थी और तभी से 11 फरवरी को ही महोबा महोचो का आगाज शुरू हुआ था लेकिन पिछले डेड़ दर्शक से अधिक से महोबा महोचो बंद पड़ा था इसको लेकर जनपतवासियों में भी काफी नराजगी बनी रहती थी लेकिन अब महोबा के जिलादिकारी मनोज गुमार्दी इसे गंभीरता से लेते हुए जिलास रिजन की साल गिरा बहुत सोब के रूप में मनाया है और इसका बतादे आपको कि उद्खाटन जो है फिता काड कर बिजेपी सांजद पुषपेंदर सिंग चंदेल ने किया है और महोबा में ही प्रेटन विकास के अंतरगत जिला सर्जन की वर्षगाठ मनाई जा रही थी और महोबा को जनपत बने बतादे आपको कि अठाई साल हो गई है और इस वर्षगाठ पर प्रेटन की द्रिष्टी से तिहासिक नगर की भविता और दिवता को दिखाया जा रहा है महोबा के सभी धर्षणिक और प्रेटन स्थलो पर तक ही लोगों को लाने के लिए महोटसव की जर्ये एक पहल की जा रही है महोबा के तिहासिक कीरत सागर टट पर आयोजित महत्सों में दर्षणी भी लगाई गई और इसके साथ ही आपको बता दे कि जिला परिशासंद वाला आयोजित महत्सों का उतेश है यहाँ प्रेटन विकास को गती देना है और जिससे लोग सांस्कृतिक परचार परसाल को बढ़ावा मिल सके आयोजित कारेकरम में बतोर मुख्या दिती सांसत पुष पेंदर सिंग चंदेल सदक इधायक राकेश गोस्वामी मलसी जितेंदर सिंग सेंगर और सहीत डीम एस्पी ने दीप परजलित कर संस्कृत कारेकरम की शुरुबात की है बालिका इंटर कॉलेज की छात्राओं ने सरस्वती वंधना प्रस्तुत के स्वागत गीत भी गाया है तो वही पर आपको बताते चले कि नवरास म्यूजिकल ग्रूप ने ही अला गायान प्रस्तुत कर सभी को मंत्र मुख्द कर दिया और इसके अलावा तमाम रंगारंग एकरम भी आयुजित किये गए तो वही स्कूली बच्चे भी प्रेट देकर मौजूद लोगों नहीं उनका जमकर तालियों से स्वागत किया सांसद पुषपेंदर सिंग जुन्देल ने कहा कि जल्पत मांग की लड़ाई महोबा के लोगों ने लड़ी है और वो खुद इ 1995 को जनपत का तौफा महोबा को मिला और तब से लगातार जनपत का विकास हो रहा है महाचपा सरकार भी इस विकास में कोई कसम नहीं छोड़ रहा है और यही वज़ा है कि प्रेटन छेतर में महोबा लगातार अगरणी होता जा रहा है महोबा के सभी दार्शनी के तिहासि अंधार्मिक स्थलो को सहेजनी और सवारने का काम किया गया है जो लगातार जारी भी है और महोबा का सूर्य मंदिर हो या फिक गोरखनात की तपो स्थली गोरख गिरी परवत एतिहासिक कीरत सागर टट सहेत बुलंद खट के ही कश्मीर चर्खारी और कई किनों को सवारने का काम को रहा है पर मोजोज जनपरती निधियों और अतिथियों ने एक सब्ता तक चलने वाले इस महत्सों की जमकत सरहना भी की है अधनी सरी अर्मर्दन सिंग्जी जिनके अथक सहयोग प्रयास्की कार कम हुआ था थी वानी सदर विधायक जी के साथ में आज गुंदेली समाज द्वारा अधनी तारा पाठकार जी जो सामाजी कारे करता है और हमेशा लोगों को अच्छा कारे करके प्रेड़ना देते हैं तो आज ऐसे जुविभूतियां है जो संगीत, कला के चैत्रमे, समाज के चैत्रमें जो अच्छा कारे करने के लिए उनको संभानित किया गया और रिष्टित तोर से आप देख रहे होंगे को महोवा जिला या बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है अभी बीच में दो फरवरी को ही बर्ड सेंचुरी का इस्टेट लेवल का कार्ट का हुमारी वेज़ा सागर पच्छी विहार में वुगा था सासन की मनसा है कि परेटन की दरश्टी से यह है महोवा जिला ओल डवलप हो इसके लिए मानी मुक्षमंती जी ने सदर विजाहिक जी हम सब लोगों के निवेदन पर ये बुंदेलखन सरकेट में महोवा चर्खारी को भी इंकलूट किया है और यह उत्तर प्रदेश की जो डा जंतर प्रियास कर रहे हैं और उमीर है कि बहुत जल्दी ये परेटकों के लिए एक है टूरिज्म हब के नाम पे जाना जाएगा तो दूर दिरास्ते भी लोगवा परेटक यहां पर आएं इस्थानी लोगों को रोजगार मिल सकते निश्चित रूप से पूरे महोवा जन अंधूलन चलाया सवभाग से मुझे भी उस अंधूलन में बहुत दिन तक काम करने का सीखने का लोगों से मिलने का अउसर प्राप्त हुआ मैं समझता हूं कि पूरे जन्दपत के लोगों के जन्द भावनाओं के आधार पर इतना बड़ा अंधूलन खड़ा हुआ था औ यह बहुत स्वस्त परंपरा है कि जो भी जन्दपत हो जैसे घर में लोग बच्चे का जन्द दिन मनाते हैं अपने बुजरूं का मनाते हैं महापूर्स नपंदे तो अपने जिसा भी उत्तरपज़ेस्का भी दिवस मनाया गया था तो मैं निश्चत रोप से इस बात के ल देखिए हम सबसे पहले दो धनवाद देना चाहेंगे अपने नाना जी को हमाई तूर विदाय करमार्टन सिंग्जी को जिनकी सोजन से और हमारे आज इसकार कम में हम लोगों को पस्तित हुए हैं तो यह जिला अज अपसे बना है आज 28 साल होने जा रहे हैं जिला बनने के ब अजिर विद्टित होती थी एक एक कार के लिए तीन चीतिन महुड़ा पढ़ा रहे हमीरपूर में पढ़ा रहना पड़ता था हमारी नाना अपनी राजदी दाओं पर लगा कर अपना सब दाओं पर लगाकर महुणा बनवाया और तब से आज तक जिले महुआ ने बहूत की है आप देख रहे हैं चाही टूरिस्ट के मामले में हो का भिजली कम हर मामक्री चाहरे में होने जा रहा है जासा कि हमारे हाम ही पांथरी जी ने आश्वासंदी इस सठाप नहीं यहां कि स्फथ काहण केार ने करihा लोगे लुगर विसे तक कुछ मध सब्सक्राइब मानी मुखमंतर जी ने बड़े दिल दाल मुखमंतरी थे यह उने आ दिया पातकार जी ने हमारे सम्मान किया है अच्छी लोगों मानी बिजाईजी के मानी मैं में सिस्थाब का साथ मेरा भी तुम में बड़ा भारी हूं क्या लगता है जिला बनने के बाद महुगा में बड़ा हुगा है तुरंट इस तालू हो गया था तुछी मानी मुखमंतरी जी ने टोकिन दिया था अन जगा टोकिन नहीं देते इस चंदेल के देन थी जो टोकिन मागा था मंस में उन्हों एक गाहे को पैदी जी ती तो तो होगा जिला इस तापना दिवस पर हर वर्स हम लोग आई विदाएगी हम लोग पॉस्कल सिंग की सम्मान में एक वीर भूमी और उष्कार देते हैं वीर भूमी सम्मान पुसकल सिंग सम्रती वीर भूमी सम्मान वही आज 19 लोगों को दिया गया जो महोवा के लोग अच्छे कारे कर रहे हैं उसमें उस आलह गायन वाली टीम को भी दिया गया है जो 10 लोगों की टीम थी करनाटक के हुबली सहर में जिनोंने राष्ट्री कारे करने वाले और लोग हैं उनको भी किया गया तो यह हर वर्स यह समारो होता है और उसमें पुसकल सिंग जी की इस्मरती में महोवा जिला बनाओ उस आंदोलन को हम लोग याद करते हैं जिसमें बहुत लोगों ने संगर्स किया उन सब को नमन करते हैं और पुसकल सिंग इस के द्वारा ही लूट और चोरी का खुलासा करते हुए दो शातिर लूटेर को गिरफतार किया गया है। इसके साथ उन्होंने जानकारी दी कि गिरफतार अभियुक्त गड़ शातिर किस्म के अपरादी हैं जो गैंग बनाकर मकानों को चिनित कर मोका पाकर उनमें चोरी की घटना को अंजाम दिया करते थे। यह स्मैक के लटी थे थे तिनों और जहां भी इनको मुका मिलता था यह इन्वेटर बैटरे वहां से निकाल लेते हैं। सबसे पहले 24 दिसंबर को कि राथ को एक गाउत के स्कूल में प्राइमरी स्कूल था वहां के चौकितार को खायल करके वहां से इन्वेटर बैटरे निकाल लिये थे। उसके बाद ये मंदिर में भी इन्वेटर बैटरे और कुछ बहां के बर्तन भी निकाल लिये थे मंदिर के और अभी वर्दमान कॉलनी में लेटेस्ट इन्होंने चोरी करी थे घर में कुसका। सुवर्दमान कॉलनी का ही जब हमने CCTV देखा तो उसमा पता जला कि दो लोग आइडेंटिफाई हो गए थे इनको अपने ग्रफ्त में लिया इस अप्योस्टाज करी तो उन्होंने पुछले गष्णाओं का भी खुलासा किया आप दौरा और वहां जो चीजे चोरी होई थ स्टार्टी में बताया है इस वज़े से यह उसी नशे के उसमें यह चुलाते थे और उन्हों को बेचकर हजाटी रुपे कमाकर यह स्मैक रिचते थे और नशा करते हैं बान्दा जनपत के बबेरू तैसिल छेतर अंद्रगत पुन गाउं पर एक पचास वर्षे किस्यान को ही जहरीले कीडे ने काट लिया और जिसके कारण से मौत हो गई परिजनों के द्वारा ही अस्पताल में भरती कराये गया है और जहां पर डॉक्टर ने देखते ही देखते हैं उसे मिर्त घोशित कर दिया मामला बबेरु कूत वाली छेतर अंद्रगत पुन गाउं काहरे जहां के रहने वाले ग्यांचंद्र यादो पुत्र रामेश्वर उम्र जिनकी पचास वर्ष की सुकरवार की दोपहर अपने खेत की रखवाली करने गया था और वही खेत से घर जाते समय रास्ते में चहरीले कीड़े ने काट लिया जिसे ग्यांचंद्र की हालत विगड़ने लगी किसी तरह पर घर पहुचा तो परिजनों को घटना की जानकारी दी जिसे परिजनों के द्वारा गंभीर हालत में बबेरु समधाई कर स्वास्ते के अबजी मिलेकर बंचुनामा भरकर पोस्ट माटम के लिए फीज दिया है वही पुलिस घटना की जांच परताल में जुटी हुई है और इस मौत से मिर्टक की पत्निस अई तीन पुत्र और दो पुत्रियों का रो रो कर बुरा हाल है कि मेरे चाजा जी खेत गए थे हां तो जिसे खेत से घर वापस आ रहे थे तो रास्ते में किसी जहरीले कीड़ी ने काट लिया है जब घर आये ताब अचाना गिर गए तो पता चला तो अभी हम लोगों ने अस्पाताल लेके आए तो डाक्टर रिम्रत घोषित कर दिया अच्छा अब क्या हो पुलिस के बुलार है पोस्ट माडम के लिए बेज रहे हैं अच्छा पोस्ट माडम करवाएंगे जी पोस्ट वोल्ड इंदिया